सब्सक्राइब करना चाहता हूं उन्होंने बहुत अच्छे माहौल में सब्सक्राइब करना चाहता हूं जितने प्रश्ण उन्होंने पूछे उन्होंने जवाब दिये जैसा मैंने सुबह भी बोल रहा था कि हमारे पस कुछ छुपाने को नहीं है और यह पूरा का पूरा कथित एलेज्ड शराब घोटाला जूट है फरजी है और गंदी राजनीती से प्रेरित है आम आदमी पार्टी एक कट्टर इमानदार पार्टी है इमानदारी कट्टर इमानदारी हमारी बेसिक आइडियोजी है और किसी भी हालत में हम मर जाएंगे मिट जाएंगे लेकिन अपनी मानदारी के साथ कभी कमप्रमाइस नहीं करेंगे और यही कारण है कि वो जबर्दस्ति हमारे उपर कीचिड भैंकना चाहते हैं और दूसरा कारण है कि दिल्ली के अंदर जो अच्छे काम हो रहे हैं और पंजाब के अंदर अच्छे काम होने चालू हैं, यह वो काम नहीं कर बाते हैं, यह अच्छे स्कूल नहीं बना सकते हैं, 30 साल में इन से गुजरात में एक स्कूल नहीं बना, अध्यापरदेश में एक स्कूल नहीं बना, तो यह जो अच्छे काम हम कर रहे हैं, वो यह कर नह सकते हैं सो एक ही तरीका इनको मिलाए कि हमें बदनाम करो हमें कुचल दो आमाद्मी पार्टी को कुचल दो बरबाद कर दो ने तो लोग इंसे पूछते हैं अभी जब आमाद्मी पार्टी ने किया तो तुम ने क्यों नहीं किया लेकिन अब लोगों ने देख लिया कि 75 साल म बन गई आमादमी पार्टी जगे जगे जा रही है लोगों की उमीदों पर खरी उतर रही है तिर आमादमी पार्टी को खतम करना चाहते हैं लेकिन वो नहीं हो सकता पूरी देश की जंता हमारे साथ है अगर आपके कोई प्रश्न है तो आप सब कुछ पूछा उन लोगों ने यह नीती शुरू कैसे हुई आपने कहां से शुरू किया क्यों शुरू किया वहां से लेके अंत तक सारा आप यह मान के चलो कि 2020 से लेके और अभी तक कि जितनी डवलपमेंट्स हैं सब के ऊपर के सवालों से आपको क्या लगा कि कि पास क्या अधार है और क्या आपको आगे भी बुलाने के लिए उन्होंने कहा है ऐसा मुझे कोई इंडिकेट नहीं किया कि वो आगे बुलाएंगे और मेरा अपना मानना है कि पूरा का पूरा केस जो है वो सब कुछ फरजी है सब सबूत या इतना सा भी एविडेंस उनके पास नहीं है यह ब कहने के लिए कि हमादमी पार्टी ने कुछ गलत किया है हमारी सरकार ने कुछ गलत कि है पार्टी के लोग ऑवास उठा रहे थे आम आदमी पार्टी के लोग आवाज उठा रहे थे उनको गिरफ्तार किया गया यह गलत है शांती पूरवक प्रदर्शन करना हम लोगों का अधिकार है हम किसी को कोई गलत नहीं कर रहे थे मुझे खुशी है कि आप दीरे दीरे छोड़ रहे हैं कियों नहीं बुला सकते हैं कियों नहीं बुला सकते हैं कैसे कौन से नहीं हमके खिलाफ है कल सदन होगा बिलकुल होगा कौन से नहीं हमके खिलाफ है कैबिनेट ने प्रस्ताव पारित किया यही पंजाब की ऐल जी साब थोड़ा-सा समविधान थोड़े से रूल स्थोड़े से कायदे और पढ़ लें मैंने बार-बार काय कि कोई ऐसा एडवाइजर रख लें जिसको थोड़ी समविधान की जानकारी हो तो अच्छा रहेगा बहुत-बहुत शुक्रिया थैंक यू झाल झाल